एक वीडियो था, जिसमें आपने कई बाते की, काफी वाइरल हो और काफी फैन्स आपको सपोर्ट कर रहे हैं, काफी फैन्स आपको ट्रोल भी गर रहे हैं, तो मुझे क्यों ट्रोल कर रहे हैं, जो फैन्स सपोर्ट कर रहे हैं, उसके रिए क्या तहना चाहोगे तो, ने, I love my मैं फैन्स जो मुझे ट्रोल भी कर रहे, I love my fans जो मुझे सपोर्ड भी कर रहे, मैं एमोशनल हूँ लड़की, बहुत जादे एमोशनल हूँ, और मैं रोती भी हूँ, मैं हसती भी हूँ, मैं अपने आपको संभाल लिया है, और आज ही मैंने सुबर डांस किया है, और मैं डां काम भी नहीं कर रहा है, और मुझे बहुत लंबा वेकिशन चाहिए, I need, मुझे कही जाना है, कहां जाना है, मुझे नहीं मालुम है, बड़ मुझे जाना है, I love everything, how difficult it is to overcome a heartbreak, very difficult, I'm eating rabdi, jalebi, kheer, chocolate, cake, itna sara मैं खारी हूँ, बता नहीं, जब मैं totally diet पे हूँ, when I'm depressed, why am I eating so much of sweets, क्यों मुझे शान्ती मलती है sweets का के, मुझे नहीं पता, but, आज मैंने सुरीन मश्कार मारे है, 1.500, कल मैंने और आसुब मैंने इतना मिठाय खाया है, डिप्रेशन से बाहर निकल के, और मैंने इतना 1.500 सुरीन मश्कार औ खा भी रही हूँ, निकाल भी रही हूँ, sorry Salman जी, मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ, कि मैं slim हो जाओ, लेकि मैं बे डिप्रेशन में हूँ, मैं बहुत जल्दी slim हो जाओंगी Salman जी, और आपके सौंग के लिए मैं ready हो जाओंगी, मुझे थोड़ा सा वक दीचिए, फिर हम जाओंगी Salman जी, मैंने आपके लिए dream देखा था मैंने कल, कि मैं एक दम size zero हो गई हूँ, और हम लग साथ में गाना कर रहे हूँ, ओके रागी जी, रिप्रेश तो चल गये, लेकिन उनकी आदों में उनकी कुछ यादे आती जो आप कर सकते हैं, कुछ अच्छी बाते या मैंने रिथेश की मेरी कोई यादे उतनी है नी, क्योंकि रिथेश जब कैनड़ा, बेल्जियम से आये थे, तो हम लोग तुरंद बिग बॉस में गए, और बिग बॉस से आने के बाद फिनाले रहे, वान और टू विक्स हम साथ में रहे हैं सर्फ, उतना ज्यादा रहे ने ना मैं अपने हनीमून पे गई हूँ, है मेरा हनीमून, कश मैं हनीमून पे जाती, मैं मौनी रॉय की तरह, बर्फ में, स्नो में, मौनी रॉय उनके कपल की तरह, और अंकीता लोखंडे की तरह, मैं हनीमून पे जाती, और मैं स्नो में, एक दूसरे के उपर हम गोले भी बन करे लिखने का। और रोगाना जो था करवंटे बदलते रहे सारी रात हम आपकी कसम, आपकी कसम, I'm not mad, मैं पागल नहीं हो गई हूँ, I'm fine, बढ़ हाँ, मुझे सब के तरह आनिमोन मनाने का मौका नहीं मिला है, बढ़ एक दिन तो जाएंगी कबर में जाने से पहले आनिमोन, God, मुझे तब उससे पहले लेना मत, please, हाँ, मुझे उससे पहले बुलाना मत, please God, मुझे हानिमोन जाना है, मुझे सनो के गोले बना-बना के, जैसे विराध कॉली और उनकी वाइव गये थे, सनो में, सब लोग जिन की शादी हो जाती न, वो ठंडी जगे क्यों जाते हैं, मुझे भी जाना है, मुझे भी जाना है, मुझे हन्यमून करना है, कि ताके मैं ठेह सरे आइस के गुले बना-बना के एन आपने पती पे पेकूँ एराकी जी आप डिग बस के अंदर जब रिटेश निकल चुके तो आप बोले कि मुझे भी डर है कि विजे छोड़के चल जाले हूँ है, मुझे जो डर होगया सच्च तो आप क्या कहें है कि मेरी गलती के वज़े से हुआ है, मैं सारा ब्लेम अपने पे लेती हूँ, आइम नोट ब्लेमिंग रिटेश वर एनी थी, हीज़ नाइस गाई, हीज़ आज मुझे पता चला के रिटेश मेडिया के सामने और रियाल रिशो में क्यों नहीं आना चाहते थे, वाद अच अच्छा के वाद अच्छा के लें शादी करोंगी, किसी पर नोट बॉलिए हुआ है, थे पीश्चा करें यह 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 नावक जादी करने के लिए। मेरे देडी एक्सपायर हो गया, लेकि मेरे डेड़ी की इच्छाथी, मैं बड़े पुलीस वाले से शादी करूँं, मैं यी जाओंगी, मैं प्रिचेटर्ट से शादी करूँ, मैं यी जाओंगी, एपने हस्बंगा को चुह कर लगाते हुए देखूंगी बैठके और महममत पर आप कहला को लेते कि अपिस किया ते रिते तो वो चिले के वो बहुत जА्ढ़ धुखी थाँ तो इसने बार- गाव लेंगे भुखी थ या उनों वी तो हमको किस किया था और आज बख्ने भाफिती अने पूकल मुझे तो बशीप looked atTERigue 3 I am everything I am blaming for my marriage, forcefully marriage, I am blaming myself, I am taking my मैं अपने पर सारा इलजाम लेती हूं, के मैंने forcefully शादी करी थी, मैंने forcefully उनको भुला के यहां पर शादी करी थी, उनका कोई कसूर नहीं है और मैंने फोर्सफुली उनके साथ खिस किया था बाहिस साब मैं इतने तो इल्जाम अपने पे ले रही हूँ यार कौन सी लड़की होगी जो अपने पेतना इल्जाम लेगी बताओ आज बॉलिवूड लेजेंड सिंगर बपी लेरी जी हमारे बीच नहीं रहे है मैं ने काफी थाउजन से भी अच्छे गाने दी आप क्या कुछ पहनाचा हो इसकी बफिदा मिस्स कर रहे हम आपको बफिदा कि मैंने आपके साथ कितने सारे आवर्ड नाइट की बपिदा बफिदा कितने अच्छे लगते ट्ताजर गोल्ड पैन के बपीदा के तरह वो जो उनका लूक इस दुनिया में कोई नहीं कर सकता कोई कितना भी गोल्ड पैने लेकिन बप्विदा ने जो गाने दिये हैं उलाला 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 तु है मेरी फैंटिसी चुनाना चुनाना अब मैं जवां हो गई फिर आइमर कौन सामर डिस्कोड डांसर मुनिमद नाम ह होनि डार्लिंग तेरे लिए शीला शीला कि जवान कि ज्यावान इनलवर सरे गाने दिये हैं और और कौन जा कि यादा लोगरा हर एद inertर प्यार देर पयार बहूंत शारे गाने दिये बप्विदा ने इस ईतनी न ऊच्छा था आप रह सोगूला शींवर हो कित रह था थे अपको तो 100 साल जीना था अब वालीवूर क्या करेगा आपके बगेर आप इतने अच्छा गाने देते थे Oh my god, अभी last Big Boss में भी आप आए थे आपके पोते के साथ आपके पोते के साथ आप आप आए थे और आपके पोते ने इतना अच्छा डांस किया था वे मिस यू, I hope कि आपको स्वर्ग में बहुत अच्छा, वेलकम हो, हो गया, आपका वेलकम हो गया स्वर्ग में, पर आकी कि आप गया है नहीं उनके प्रणान में, मैं बहुत सद हूँ, मैं अपने सेंस में नहीं हूँ, और मैं, मेरे पास वाइट सेलवार कमीज नहीं थे, मेडिया के माध्यम से मैं दूख जता रही हूँ, और मैं सब बहुत बहुत दन्नेवाद, रांकी जापको, बहुत बहुत दन्नेवाद, रांकी नहीं, आपको इनकी जाए, आप लोगा रहे हो, वहाँ के मेडिया कबर करेगे, वहां की मिडिया तो तिनी खास नहीं ये जतने मुंबाई की मिडिया बैस्ट है रोटीखाओं अबोपाल वी गया था मैं तो इन नहीं जा थितुर्च अब यह जारी हूं डो गढ़ यह अधिये है रोकिकी को भिऌते मेरी नायस तो आपको हम पसी तैयारी किया उनके साधी के लिए जाने कर चाहिए? उमर से लिकां सब लोग जा रहे, बहुत सारी लोग जा रहे, तो हम 18 को मॉर्निंग में आपका आरेपोट में मिलेंगे आप लोग आ जाना एरेपोट पे, मैं 9 बजे, 9 सादे नो बजे पहुंच जाओंगे तो कुछ कपल डांस है की इसोलो डांस है हो आपका, मतले जीसे फ्रेंड के साथ यह, भूट जे मेरा तो दारावी डांस रहेगा राहें से श्हेले कान academ करूं मुझे पसंद है, अपना बिंदा से फ्रीक आउट डांस पसंद है, मुझे फ्रीक आउट, दारावी और गंपती डांस, बद पसंद है. बाद पसंद है.